फटाफट में अब बारी है हमारे पावर प्ले सेगमेंट की। पहले रुख करते हैं समित चौहान का। समित, बताएं आज आखिरी घंटे के लिए आपकी रणनीति क्या होगी?
देखिए, ऑलरेडी दो शॉर्ट साइड पे हमने यहाँ पे ट्रेड सजेस्ट किए हुए हैं, बट यहाँ से भी हमें लगता है कि ये you know जो करेक्शन है और थोड़ा गहरा सकता है। तो यहाँ पे rather than you know getting into stocks, मैं यहाँ पे एक इंडेक्स स्पेसिफिक ही ट्रेड सजेस्ट करना चाहूँगा। बैंक निफ्टी का 45,300 का पुट ऑप्शन, क्योंकि बैंकिंग में अभी भी हमें लग रहा है कि सेलिंग काफ़ी ज़्यादा गहरा रही है, तो ये लगभग 470 के आसपास ट्रेड हो रहा है, तो एक थोड़ा सा डिप आता है इसमें 430 के आसपास, तो वहाँ पे एक अच्छा बाय बन सकता है, जिसमें आप एक स्टॉप लॉस लगा सकते हो लगभग अराउंड 265 और यहाँ से 650 से लेके 725 का ये पुट ऑप्शन 45,300 के बैंक निफ्टी के पुट ऑप्शन का Target है।
ठीक है, तो पुट ऑप्शन की सलाह बैंक निफ्टी में अहम लेवल्स और स्टॉप लॉस आपको सुझाते हुए समित। चलिए सुमित का रुख करते हैं। सुमित बताइए आप स्ट्रेटजी क्या रखेंगे आज?
जी देखिए, अभी भी जैसे दोनों तीनों एनालिस्ट ने एक ही बात बोली हुई है कि मार्केट में प्रेशर बना हुआ है, तो अभी भी मैं सेल कॉल ही देना चाहूंगा और समित के साथ ही जाना चाहूंगा। तो पहला जो सेल रहेगा या फिर आप उसको एस टी बी टी बोलिए, वो Bank of Baroda रहेगा। Bank of Baroda ने अच्छा खासा एक अपना ट्रेंड लाइन ब्रेक किया है काफी टाइम बाद, और जो प्रीवियस उसका स्विंग लो था 225 का, वो लेवल्स भी ब्रेक किया है। तो करंट मार्केट प्राइस है 224, यहाँ पे सेल पोजीशन बनाइए with the stop loss of 229 for the target of 215 and 210। अ, एक दूसरा स्टॉक है बेल BHEL. जैसे अभी जस्ट बात हुई थी कि ट्रेडर्स के अगर कोई शॉर्ट टर्म बिल्कुल खेल रहा है तो उनके लिए एक शॉर्ट अपॉर्चुनिटी यहाँ पे बन सकती है। Current market price is around 206, stop loss 212 for the target of 196।
Okay, अ, तो BHEL यहाँ पे सेल करने की राय मिल रही है अ, सुमित की तरफ से और हम देख रहे हैं कि जो गिरावट है वो गहराती ही जा रही है। कई सारे पीएसयू काउंटर्स हैं जो कि काफ़ी जो गिरावट है उसका शिकार हो रहे हैं। पर जाते जाते एक बार सुमित आपसे राय जानना चाहेंगे मेटल पैक पे भी, क्योंकि Vedanta के भी नतीजे आएंगे और उससे पहले हम देख रहे हैं कि मेटल पैक भी पूरी मार्केट मार्केट के साथ ही जो है यहाँ पे भी बिकवाली हावी हो रही है। बट जिस तरीके से हम इनमें उतार चढ़ाव देख रहे हैं, क्या आपको लगता है कि यहाँ पे और भी वीकनेस गहरा सकती है?
देखिए, स्टॉक स्पेसिफिक यहाँ पे रही है, जैसे कि सबने आपने पहले बोला VEDL Vedanta, तो Vedanta ने अपना एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था 270 का, तो लास्ट टाइम भी यहाँ पे ट्राई किया था, अप्रोच किया था क्लोजिंग बेसिस पे, लेकिन सस्टेनेबल क्लोज के बाद जो एक फॉलोअप आना चाहिए वो नहीं मिला और सेम लेवल से यहाँ पे आप देखेंगे तो रिजेक्शन मिला हुआ है। आज स्टॉक ने अपने 200 मूविंग डे का भी लेवल्स ब्रेक किया है और नियर टू द 50 एवरेज है, तो मुझे लग रहा है कि वीकनेस यहाँ पे और भी बढ़ सकती है। तो बेटर रहेगा अगर किसी के पास है तो एग्जिट कीजिए, फ्रेश अपॉर्चुनिटी मुझे वीडीएल में अभी भी कहीं नजर नहीं आ रही।
हम्म, तो ये है हाल मेटल stocks का। Vedanta के नतीजों के पहले चार परसेंट की गिरावट, एग्जिट करने की सलाह सुमित की तरफ से। इस बीच जो नतीजे आ रहे हैं वहां से भी सपोर्ट नहीं मिल रहा है। REC ने अपने नतीजे घोषित किए, नतीजे कमजोर, छह परसेंट नीचे आ चुका है स्टॉक। एनआईआई में बढ़त जरूर दिखाई दे रही है अठारह परसेंट की, लेकिन आय में वीकनेस है और ब्याज से आय के नंबर्स में भी हल्की जो टोटल इनकम है आय में, वहां पर भी हल्की वीकनेस देखने को मिल रही है। नतीजे कमजोर, हम एसेट क्वालिटी के नंबर्स का भी वेट करेंगे, आ, लेकिन हल्की वीकनेस यहाँ पर देखने को मिल रही है REC के नतीजों में। स्टॉक अब नीचे आ चुका है छः परसेंट। समित, हमने देखा था REC, PFC जैसे stocks शानदार तेजी देखने को मिली थी, रिकॉर्ड लेवल्स आए थे, लेकिन अब देखिए जो नतीजे आए हैं वो सपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं। स्टॉक साढ़े छः परसेंट नीचे आ चुका है। आ, नतीजों के बाद क्विक टेक आपका REC के चार्ट्स पर क्या होगा इस पर?
देखिए इनफैक्ट पूजा, जो हमने मिड कैप इंडेक्स में और you know fall यहाँ से गहराने की जो इंडिकेशंस हमने दिए थे, उसके जो मेजर रीजंस थे, जो मेजर कंट्रीब्यूटर्स अब जो निफ्टी मिड कैप सिलेक्ट जो ट्रेडेबल इंडेक्स है उसके जो मेजर कंट्रीब्यूटर्स है उस, इसमें PFC, इंडियन होटल, बाद में persistent Coforge, AU bank, federal bank, ये 50 टू 60% वेटेज दिखाते हैं और इनमें हम मैसिव यहाँ पे करेक्शन देख रहे हैं। और क्योंकि PFC REC almost in tandem move होते हैं, तो हमें लगता है कि REC में भी जो करेक्शन यहाँ से स्टार्ट हुआ है, यहाँ से और थोड़ा गहरा सकता है और ये प्रॉफिट बुकिंग आपको 415 से लेके 408 के जोन में REC को लेकर ले जा सकती है। तो इसी वजह से हमें लग रहा है कि मिड कैप इंडेक्स में ओवरऑल और यहाँ से प्रेशर गहरा सकता है।
हम्म, तो मिड कैप stocks में ही प्रेशर बन रहा है, जो stocks काफ़ी ज़्यादा चल चुके थे अब वहाँ पर दबाव दिखना शुरू हो चुका है। REC में भी वीकनेस है नतीजों के बाद, उसका असर हम PFC में भी देख रहे हैं, दोनों stocks में वीकनेस। मिड कैप stocks देखिए यहाँ से करीब करीब तेरह सौ अंकों की गिरावट अब दिखा चुके हैं। तो स्मॉल कैप मिड कैप में प्रेशर तो है ही। इकलौता फार्मा stocks है जो आज बाजार को संभालने की कोशिश कर रहा है, वरना चौतरफा बिकवाली आज हम देख रहे हैं बाजार पर। आ, सुमित, ऐसे में कोई ट्रेड नजर आ रहा है आपको कहीं पर?
जी देख, यहाँ पे आपने जो फार्मा का सेक्टर का बात किया तो देखिए एक स्टॉक है एलेम्बिक फार्मा, स्ट्रक्चर काफी बढ़िया है। आज फार्मा सेक्टर के दूसरे stocks ने भी काफी अच्छी बढ़त बनाई हुई है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो न्यू हाई की तरफ अप्रोच कर रहा है। यहाँ पे चार पांच सेशंस पहले भी स्टॉक ने न्यू हाई बनाया था, लेकिन आज के जो गिरावट है जस्ट बिकॉज ऑफ दैट यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग स्टॉक में आया हुआ है। लेकिन हमें ओवरऑल स्ट्रक्चर काफी अच्छा लग रहा है क्योंकि वीकली टाइम फ्रेम पे भी ब्रेकआउट है, तो बिल्कुल यूटिलाइज कीजिए डिप्स को। 946 करंट मार्केट प्राइस है, स्टॉक अगर 920 तक नीचे आ रहा है यहाँ पे आप बाइंग का पोजीशन बनाइए with the stop loss of 870 और Target लग रहा है कि हमें यहाँ पे 1100 तक का स्टॉक जा सकता है।